Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बीएससी सेकंड ईयर का पेपर सेकंड यूनिट सेकंड हमारी चल रही थी, जिसमें हमारा टॉपिक था मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग। ठीक है, इसका बेसिक हम पढ़ चुके थे। आज हम देखेंगे कि किस तरीके से जो lungs है उसके अंदर चेंजेस आते हैं ड्यूरिंग inspiration एंड expiration. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले एक डायग्राम ड्रॉ हम कर लेते हैं। हमें पता है कि जो lungs होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, थोरेसिक कैविटी के अंदर प्रेजेंट होते हैं, जिसको हम वक्षीय गुहा भी बोलते हैं। तो एक तरीके से केज होता है जिसको हम बोलते हैं वक्षीय पिंजरा भी बोल सकते हो या थोरेसिक केज आप बोल सकते हो। उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, lungs प्रेजेंट होते हैं। तो सबसे पहले हम एक डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। ये क्या है, वर्टिब्रल कॉलम, जो कि प्रेजेंट होता है डोर्सल पोजीशन पे। ठीक है, वर्टिब्रल कॉलम इस तरीके से, वर्टिब्रल वर्टिब्रल कॉलम। ठीक है, कहाँ कौन सी पोजीशन पे प्रेजेंट है, डोर्सल। डोर्सल पोजीशन में क्या प्रेजेंट है, वर्टिब्रल कॉलम। पोस्टीरियर साइड में क्या प्रेजेंट है, diaphragm. ठीक है, इस तरीके से पोस्टीरियर पोजीशन पे क्या प्रेजेंट है, diaphragm. ठीक है, ये है diaphragm. ठीक है, diaphragm प्रेजेंट है। लेटरल पोजीशन पे क्या प्रेजेंट है, स्टर्नम। स्टर्नम ये प्रेजेंट है, स्टर्नम। पोजीशन क्या है इसकी, लेटरल। ये diaphragm पोस्टीरियर साइड में प्रेजेंट होता है। ठीक है, ये प्रेजेंट होता है लेटरल साइड में। अब जो lungs होते हैं हमें पता है कि वो चारों तरफ किससे घिरे हुए होते हैं, पसलियों से, रिब्स से घिरे हुए होते हैं। बेसिकली 12 पेयर ऑफ रिब्स हमें देखने को मिलता है। आ, हम तो हम वो भी ड्रॉ कर लेते हैं। 12 पेयर होता है बेसिकली। मैं यहाँ पे कुछ कमी बना रही हूँ। इस तरीके से चारों तरफ जो lungs है वो कवर्ड रहते हैं रिब्स से। ये चारों तरफ रिब्स प्रेजेंट है lungs के, इस तरीके से। ठीक है, अब इन रिब्स को आपस में कौन जोड़े रखता है, कुछ मसल्स प्रेजेंट होती है बिटवीन रिब्स, इनको बोलते हैं हम इंटरकॉस्टल मसल्स। ठीक है, ये रिब्स हैं, ये रिब्स हैं, इनके बीच में प्रेजेंट होती है मसल्स इस तरीके से, जो इनको आपस में जोड़े रखती हैं।
यहाँ पे क्या आपस में इनको कनेक्टेड रखती है ये मसल्स, ठीक है। तो 12 पेयर ऑफ, uh, रिब्स प्रेजेंट होता है और 11 पेयर ऑफ ये मसल्स प्रेजेंट होती है। इन मसल्स को हमने बोला इंटरकोस्टल मसल, इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक है। आप लिख सकते हो इंटर, इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक है। इंटरकोस्टल मसल्स बेसिकली ये भी दो तरीके की होती है। पहला है interior, interior intercostal muscle, intercostal muscle, दूसरा है exterior intercostal muscle, exterior intercostal muscle, ठीक है। दो तरह की इंटरकोस्टल मसल प्रेजेंट है, इंटीरियर इंटरकोस्टल मसल, दूसरा है एक्सटीरियर इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक है। तो ये दो तरह की, की, अ, जो मसल्स प्रेजेंट होती है बिटवीन रिब्स, ठीक है। अब inspiration में हमें पता है कि क्या होता है, एटमॉस्फेरिक एयर जो होती है वो अंदर आती है, ठीक है। तो हम ये लिखेंगे यहाँ पे inspiration क्या होता है इस प्रोसेस में। बेसिकली इसका जो टाइमिंग होता है वो होता है दो सेकेंड, ठीक है, टू सेकेंड का होता है inspiration. आ, इसमें क्या होता है, एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक एयर ड्रॉन इन, मतलब जो एटमॉस्फेयर की एयर है वो क्या लेते हैं हम, अंदर की तरफ लेते हैं ड्यूरिंग inspiration, ठीक है। अब ये प्रोसेस होता क्या है और किस तरह की इसमें चेंज आते हैं। पहला चेंज हमें देखने को मिलता है diaphragm में, ठीक है। ड्यूरिंग inspiration क्या होता है, जो diaphragm होता है वो contract कर जाता है, जिसकी वजह से हमें पता है इसकी पोजीशन, अभी करंट पोजीशन इसकी क्या है, ये करंट पोजीशन पे diaphragm कहाँ है, इस तरीके से प्रेजेंट है। लेकिन जैसे ही इसमें कॉन्ट्रैक्शन पैदा होगा इसकी पोजीशन यहाँ आ जाएगी, ये फ्लैट हो जाएगा, ठीक है। diaphragm को पहले मैंने रिप्रेजेंट किया डी वन से, लेकिन अभी कॉन्ट्रैक्शन के बाद इसकी पोजीशन क्या हो जाती है, डी टू, ठीक है। diaphragm यहाँ था और यहाँ आ गया अभी। तो जब diaphragm contract कर जाता है तो एक तरह एकदम ही क्या हो जाता है, फ्लैट हो जाता है, जिसकी वजह से आपको दिख, दिख रहा है कि अभी इसकी पोजीशन यहाँ है, लेकिन जैसे contract किया तो इसका वॉल्यूम क्या हुआ, इंक्रीज हो गया। इंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे क्या हुआ, वॉल्यूम जो है इंक्रीज हो गया, क्योंकि यहाँ पे जो diaphragm है वो क्या हो गया, contract कर गया और उसका जो, अ, पोजीशन है वो चेंज हो गया, ठीक है। एकदम फ्लैट आप, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो हम पहला लिखेंगे diaphragm में क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो जाता है। तो क्या हो गया, diaphragm, diaphragm Contract कर जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, इंटीरियर पोस्टीरियर का वॉल्यूम क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, एकदम क्या हो जाता है, diaphragm जो फ्लैट हो गया, diaphragm क्या होता है, फ्लैट हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, इंटीरियर पोस्टीरियर का जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो जाता है। तो हम लिख सकते हैं कि इस कारण इंटीरियर, इंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे वॉल्यूम का क्या हो जाता है, इंक्रीज होता है, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। इंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे क्या हुआ, वॉल्यूम इंक्रीज हो गया, क्योंकि जो diaphragm था उसमें कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो गया, जिसकी वजह से वो एकदम फ्लैट हो गया और आपको दिख रहा होगा कि वॉल्यूम इंक्रीज हो गया। पोजीशन पहले डी वन थी, अब क्या हो गई, डी टू हो गई है, ठीक है। तो ये पहली चीज़ होती है, diaphragm यहाँ पे contract कर जाता है, जिसकी वजह से वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। diaphragm में contract, कॉन्ट्रैक्शन पैदा हुआ। दूसरा होता है कि जो ये मसल्स होती हैं, हमने दो तरह की मसल्स पढ़ी थी, इंटीरियर इंटरकोस्टल मसल, दूसरा था एक्सटीरियर इंटरकोस्टल मसल। तो ठीक है, यहाँ पे जो एक्सटीरियर इंटरकोस्टल मसल है इसमें भी एक तरीके का कॉन्ट्रैक्शन पैदा होता है, जिसकी वजह से जो रिब्स हैं और जो स्टर्नम है ये क्या होता है, लिफ्ट कर जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर भी क्या होता है, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। तो पहला आप ये नोट कर लीजिए। दूसरा क्या होता है कि एक्सटीरियर, एक्सटीरियर इंटरकोस्टल मसल, इसमें क्या हो जाता है, ये भी एक तरीके से इसमें भी कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो जाता है, ये भी क्या कर जाती है, contract कर जाती है, contract कर जाती है ये भी इंटीरियर, इंटीरियर इंटरकॉस्टल मसल, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो रिब्स हैं और जो स्टर्नम है वो लिफ्ट कर जाता है। अभी जो हमें पोजीशन, करंट पोजीशन दिख रही है स्टर्नम की, ये, ये है, दिख, दिखाई दे रही होगी आपको यहाँ पे इस तरीके से, इसको मैंने बोला S one, S one position पे प्रेजेंट है। लेकिन जैसे ही यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन पैदा हुआ मसल्स में, एक्सटीरियर इंटरकॉस्टल मसल में, तो इसकी पोजीशन जो है वो चेंज हो जाती है इस तरीके से, ठीक है। पहले इसकी पोजीशन क्या थी, एस वन, अभी क्या है, एस टू, इसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो एस टू से, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या है, एक तरीके से इंक्रीजमेंट हो गया है पोजीशन वॉल्यूम में, ठीक है, वॉल्यूम पहले कितना था, इतना ही था जितना आपको दिख रहा है, और इस, जो इंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे भी क्या हुआ, वॉल्यूम इंक्रीज हो, हो जाता है, और डोर्सल लेटरल पे भी क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है वॉल्यूम। ठीक है, तो inspiration में क्या करते हैं हम, जो एटमॉस्फेरिक एयर है वो अंदर लेते हैं। ठीक है, क्योंकि वॉल्यूम यहाँ पे क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। तो जब इंटीरियर इंटरकॉस्टल मसल contract करती है तो जो डोर्सल लेटरल में क्या होता है, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से inspiration हो पाता है। तो हम इसमें लिख सकते हैं कि due to contraction ribs and sternum gets lifted. ठीक है, लिफ्ट कर जाते हैं स्टर्नम और जो, अ, रिब्स होते हैं, और जिसकी वजह से क्या होता है, वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। अब हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है तो प्रेशर क्या होता है, कम हो जाता है। ज़्यादा वॉल्यूम मतलब प्रेशर कम। ठीक है, वॉल्यूम जितना कम होगा प्रेशर उतना ज़्यादा होगा। ठीक है, ये चीज़ आप नोट कर लीजिए। More will be the pressure, more will be the pressure, more will be the volume, more will be the volume यहाँ पे ज़्यादा है ना, volume less will be the pressure. ठीक है, वॉल्यूम ज़्यादा है तो क्या यहाँ पे प्रेशर कम है, जिसकी वजह से यहाँ पे अभी हमने क्या देखा, थोरेसिक कैविटी का क्या है यहाँ पे प्रेशर कम है क्योंकि वॉल्यूम ज़्यादा है। ठीक है, वॉल्यूम ज़्यादा है तो क्या हुआ, प्रेशर कम है। अब जो lungs का प्रेशर या बोलो थोरेसिक कैविटी का जो वॉल्यूम है वो कम है, प्रेशर कम है as compare to atmospheric pressure, जिसकी वजह से क्या होगा, जो एटमॉस्फेरिक एयर है वो ड्रोन इन हो जाती है, मतलब जो हम, जो inspiration प्रोसेस है वो अकर हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे अंदर का जो प्रेशर है वो कम है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की, अ, कंपेयर में। ठीक है, तो ड्यूरिंग inspiration क्या होता है, एटमॉस्फेरिक एयर जो है अंदर की तरफ आती है, हम सांस ले पाते हैं। ये प्रोसेस होता है inspiration में। अब हम देखते हैं कि ड्यूरिंग expiration क्या होता है। Expiration में एकदम inspiration का उल्टा हो जाता है। ठीक है, तो ये आप नोट कर लीजिए, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इसका। ड्यूरिंग inspiration क्या होता है, जो, अ, diaphragm होता है, diaphragm का पोजीशन पहले डी वन था, जैसे ही diaphragm में contract, कॉन्ट्रैक्शन पैदा हुआ है, contract कर गया diaphragm, पोजीशन हो गया डी टू, जिसकी वजह से हमें क्या देखने को मिल रहा है, एंटीरियर और पोस्टीरियर एक्सिस पे क्या हुआ, वॉल्यूम इंक्रीज हो गया। दूसरी तरफ क्या हुआ, जो एक्सटीरियर इंटरकॉस्टल मसल्स था उसमें भी क्या हुआ, कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो गया, जिसकी वजह से, अ, जो डोर्सल लेटरल था, डोर्सल लेटरल एक्सिस पे भी क्या हुआ, वॉल्यूम इंक्रीज हो गया, क्योंकि जो स्टर्नम और रिब्स थे वो लिफ्ट कर गए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, वॉल्यूम इंक्रीज हो गया था ड्यूरिंग inspiration. Expiration में एकदम इसका उल्टा हो रहा है, जो diaphragm था वो भी रिलैक्स हो जाता है, अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे चला जाता है। मतलब ये पहले डी वन पे था, inspiration जैसे हुआ डी टू पे आ गया, वापस से क्या हुआ डी वन पे चला गया। ठीक है, वहीं पे जो स्टर्नम था इसका पोजीशन पहले एस वन था, लेकिन जैसे ही inspiration हुआ इसका पोजीशन एस टू हो गया, वॉल्यूम इंक्रीज हो गया। लेकिन जैसे expiration हो जाता है जो एस एस टू था वापस से अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे चला जाता है, सेम diaphragm भी अपने ओरिजिनल पोजीशन पे चला जाता है। ठीक है, तो expiration जो होता है टाइम कितना लगता है expiration में, थ्री सेकेंड। Inspiration में कितना था, टू। ठीक है, expiration में दो सेकेंड का टाइम लगता है। और होता क्या है ड्यूरिंग expiration, जो एयर होती है वो रिलीज्ड आउट होती है। ठीक है, मतलब air is released out in atmosphere, air is released out. ठीक है, कौन सी गैस हम रिलीज करते हैं, carbon dioxide. ठीक है, एटमॉस्फेयर में carbon dioxide release कर देते हैं ड्यूरिंग expiration. ठीक है, अब inspiration में हमने पहले देखा था कि जो diaphragm था उसमें क्या हुआ गया हो गया था, कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो गया था, diaphragm contract कर गया था। यहाँ पे क्या होगा, वो रिलैक्स हो जाएगा। Diaphragm क्या हो गया, रिलैक्स हो गया, जिसकी वजह से क्या हुआ, वो वापस अपनी पोजीशन मतलब ओरिजिनल पोजीशन डी टू पे चला गया। ठीक है, और जिसकी वजह से क्या हुआ, वापस से जैसे ही ये और रिलैक्स हो गया, मतलब अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे चला गया, तो जो एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस का वॉल्यूम ड्यूरिंग inspiration इंक्रीज हुआ था वापस से क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं कि एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे क्या हुआ, थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, due to this, due to this volume of thoracic cavity, thoracic cavity decreases. ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे क्या होता है, थोरेसिक कैविटी का जो वॉल्यूम है वो क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे क्या हुआ, डिक्रीज हो गया वॉल्यूम। उसी तरीके से जो एक्सटीरियर इंटरकोस्टल मसल थी वो भी क्या हो जाती है, रिलैक्स हो जाती है, जिसकी वजह से जो डोर्सल लेटरल हमने बोला था, डोर्सल लेटरल एक्सिस पे जो वॉल्यूम इंक्रीज हुआ था वो भी वापस से क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो यहाँ पे diaphragm जो है रिलैक्स हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट हम लिखते हैं Exterior intercostal costal muscles क्या हो गई, वापस से रिलैक्स हो गई, रिलैक्स हो गई, जिसकी वजह से क्या हुआ, डोर्सल वेंट्रल पोजीशन क्या हुआ, जो वॉल्यूम था जो इंक्रीज़ हुआ था वापस से क्या हो जाता है, डिक्रीज़ हो जाता है। ठीक है, नोट्स में पहले ही आपको लिखवा चुकी हूँ, तो ये एक्सप्लेनेशन के लिए हमने जो है वीडियो बनाया था। आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा इसमें। तो यहाँ पे हमने क्या देखा है कि वॉल्यूम जो है वापस से क्या हुआ, डिक्रीज़ हो गया है, वॉल्यूम कम हो गया है, इसका मतलब प्रेशर ज़्यादा हो गया है। तो ये प्रोसेस होता है ड्यूरिंग expiration, जिसका टाइमिंग होता है थ्री सेकेंड। यहाँ पे वापस से क्या होता है, diaphragm और जो इंटरकोस्टल एक्सटीरियर इंटरकोस्टल मसल थी वापस से क्या होती है, रिलैक्स हो जाती है। ड्यूरिंग inspiration दोनों ही क्या कर जाती है, contract कर जा, कर जाती हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने पढ़ा ड्यूरिंग inspiration एंड expiration किस तरीके से थोरेसिक कैविटी में चेंज देखने को मिलता है। थोरेसिक कैविटी में चेंज हुआ मतलब उसका मतलब हुआ lungs के अंदर भी सेम चेंज आ रहा है। थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम अगर इंक्रीज होता है तो lungs का वॉल्यूम भी इंक्रीज होता है। यहाँ पे थोरेसिक कैविटी का वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है ड्यूरिंग expiration, ठीक है, तो मतलब lungs का वॉल्यूम भी क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने पढ़ा during inspiration basically mechanism of breathing. ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see in the next one.